पकौड़ा मिक्स बना लेते हैं। ये हाफ़ के जी बेसन का रेसिपी है जिसमें मैंने वन टेबल स्पून कुटा हुआ धनिया शामिल किया है, वन टेबल स्पून कुटा हुआ ज़ीरा शामिल किया है और वन टेबल स्पून से थोड़ा सा कम मैंने कुटी हुई लाल मिर्च लिया है। वन टीस्पून काली मिर्च मैंने पाउडर शामिल किया है और हाफ़ टी स्पून मैंने हल्दी पाउडर शामिल किया है। कलौंजी मैंने हाफ़ टी स्पून लिया है, हाफ़ टी स्पून अजवाइन लिया है, वन फोर्थ टी स्पून हींग लिया है, वन टेबल स्पून इसमें मैं कसूरी मेथी शामिल कर रही हूँ। इससे पकौड़े का टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। वन टेबल स्पून इसमें मैं नमक शामिल कर रही हूँ। आप पकौड़ा मिक्स इस तरह से बनाकर रख लें, इससे टाइम आपका बहुत ही बच जाएगा। इस पकौड़ा मिक्स से आप हर तरह के पकौड़े बना सकते हैं। इसमें मैंने बेकिंग सोडा, अदरक और लहसुन का पाउडर नहीं शामिल किया है। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पाउडर अभी शामिल कर लें, लेकिन फ्रेश अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे तो उससे पकौड़े का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। बेकिंग सोडा मैंने इसलिए नहीं शामिल किया क्योंकि पकौड़ा फ्राई करने से बस थोड़ी देर पहले ही बेकिंग सोडा शामिल करते हैं और कुछ पकौड़ा बनाने के लिए हमें बेसन को घोल कर रखना होता है, तो इसलिए आप जब भी पकौड़ा बनाएं उससे थोड़ी देर पहले आप उसमें बेकिंग सोडा शामिल कर सकते हैं। आप पकौड़ा मिक्स को एयर टाइट कंटेनर में या जिपलॉक बैग में डालकर स्टोर कर सकते हैं। बस आप इसमें दो तेज़पत्ता और शामिल कर लीजिएगा, इससे पकौड़ा मिक्स जो है वो ख़राब नहीं होगा। इसे आप ठंडे जगह पे स्टोर कर लीजिएगा तो उससे ख़राब नहीं होगा।